हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target with Abhishek में। और आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में फ्रेंड्स हम डिस्कस करने जा रहे हैं स्टेनोग्राफर दो हज़ार अठारह उन्नीस का most expected final cut off. ठीक है फ्रेंड, बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरी आ रही थी कमेंट बॉक्स में टाइप करके, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया कि सर मतलब जब से मैंने ग्रुप सी और ग्रुप डी का final expected cut off discuss किया है तभी से उन लोगों सारे लोगों के स्टूडेंट्स की क्वेरी आ रही थी कि सर इसके ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो बना दीजिए। तो फ्रेंड बहुत ही कम स्टूडेंट मिलते हैं जो इसके लिए एक्सपेक्टेड चीज़ें बता सकते हैं। तो मैंने मतलब दो तीन दिन से मैं काफ़ी सर्वे कर रहा हूँ इसके ऊपर, तब जाके मैंने इसके ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो बनाया, फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाया। तो चलिए फ्रेंड फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स यहाँ से कि जो आपका पेपर का मीडियम था इस बार काफ़ी टफ था, पिछली बार के अपेक्षा बहुत ही टफ था। तो उसके एक्सपेक्टेड उसके ऑन बिहाफ ऑफ में आपके जो स्टेज फर्स्ट की मेरिट गई थी, पहले तो आपको इस बार इसको पूरा एक बार नज़र से देखना है, क्योंकि फ्रेंड्स अभी कुछ लोगों का जिनका बासठ पे सिलेक्शन हो वो भी कमेंट करेंगे, जिनका सिक्सटी फोर पे नहीं हुआ है वो भी कमेंट करेंगे। तो मैं एक रिव्यू बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, एक दो लोगों के वो से रिव्यू से कट ऑफ नहीं बताई जाती, बहुत सारे स्टूडेंट का करना होता है। तो सिक्सटी टू प्लस या sixty three plus student select हुए हैं, या जिनके भी जो भी मार्क्स मैंने लिखा है कम से कम आउट ऑफ हंड्रेड या टू हंड्रेड के ऊपर बच्चे इस सिर्फ मार्क्स से सेलेक्ट हुए हैं। तो इसके ऊपर ऑन बिहाफ ऑफ बनाई गई है चीज़ें, ठीक है। तो इसके ऊपर देख ले, क्योंकि एक दो नंबर का मिस्टेक होता है तो हम उसी एजम्पशन को करे रहते हैं। तो इसके बिहाफ में आपको ये पूरा कट ऑफ देखना पड़ेगा। तो चलिए चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बता देता हूँ अंडर रिजर्व की जो कट ऑफ गई है इस बार की, क्योंकि इसका ग्रुप सी से कट ऑफ कम ही रहता है, क्योंकि स्टेनोग्राफर वगैरह सारी चीज़ रहती है उसमें करने को। तो अंडर रिजर्व की फोर सिक्सटी थ्री जितने लोगों का था, सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री उनका सिलेक्शन हुआ है। ओ बी सी की मेरिट हमेशा हाई कोर्ट के स्टेज फर्स्ट में कम ही जाती है, मतलब ज़्यादा जाती है और अंडर रिजर्व से या जनरल से। तो सिक्सटी फाइव पे प्लस सिलेक्शन हुआ है। एस टी की एस सी की जो कट ऑफ हो गई फिफ्टी एट प्लस प्लस पे सिलेक्शन हुआ है, और एस टी की जो कट ऑफ हुई थी वो फिफ्टी टू प्लस वालों का सिलेक्शन हुआ है। वो बच्चे गॉट सेलेक्ट हैं, क्योंकि बहुत सारे कम स्टूडेंट मिले, लेकिन जितने मिले वो इसके ऊपर थे तो उनका सिलेक्शन हुआ है। फीमेल की जनरल ज़्यादातर जो कैटेगरी होती है वो जनरल से लाइज करती है फर्स्ट स्टेज में, और ट्वेंटी परसेंट इनको सीट रिजर्वेशन मिलता है। तो फाइनल मेरिट में इनका सिलेक्शन के बहुत अच्छे चांस होते हैं फ्रेंड्स। अगर एक दो नंबर आगे पीछे भी होते हैं किसी भी तरीके से तो इनका फाइनली सिलेक्शन होना तय होता है। तो चलिए फ्रेंड थोड़ा सा मैं कुछ और एनालिसिस कर लेता हूँ आपके साथ में। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ और है फ्रेंड्स, जैसे फुल डिस्क्रिप्शन मैंने बताया कि स्टेज फर्स्ट जो होता है आपका सौ मार्क्स का होता है, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने मार्क्स आपको जो भी कट ऑफ थी आपको उसको मैंने एनालिसिस कर ली। स्टेज जो होता है, स्टेज टू जो होता है वो कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होता है, वो फिफ्टी मार्क्स का होता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स को होता है और वो एस एम ग्रुप सी वालों के जैसे ही होता है। तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स लाने होते हैं। ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होता है हिंदी टाइपिंग टेस्ट, जिसमें आपको ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट करना होता है। और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट जो थी वो थर्टी वर्ड पर मिनट करना था, वो उसमें भी आपके ट्वेंटी फाइव मार्क्स मिलते हैं। और साथ ही साथ मैं स्टेनोग्राफर की सारी चीज़ें डिस्कस कर लेता हूँ क्योंकि उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों अलग अलग कट ऑफ बनती है, तो वो भी मैंने डिस्कस किया है इसमें। फ्रेंड्स स्टेनोग्राफर वालों के लिए स्टेज थ्री से भी गुजरना पड़ता है। इसमें हिंदी या ऑब्लिक का सिंबल होता है, अगर आपने नोटिफिकेशन पढ़ी होगी और बारे बहुत सारे स्टूडेंट ने देखे भी आया, तो हिंदी इंग्लिश दोनों स्टेनोग्राफी टेस्ट अलग अलग होता है। चूज़ करता है कि आपने कौन सा आपके डिज़ायर पे कि आपने कौन सा चूज़ किया है, कौन से वो में करना चाहेंगे, ठीक है। तो अलग अलग स्टूडेंट ने अलग अलग हिंदी इंग्लिश जिसको जो पसंद है, ज़्यादातर स्टूडेंट हिंदी स्टेनोग्राफर भी पसंद करना चाहते हैं। तो इसका जो मैक्सिमम मार्क्स था वो आपका फिफ्टी मार्क्स था, तो कुल मिला के आपका टू हंड्रेड मार्क्स हो जाता है। यहाँ से कितना हो जाता है टू हंड्रेड, क्योंकि सौ मार्क्स का वो पचास का ये आप इंग्लिश हिंदी टाइपिंग और पचास का ये स्टेनोग्राफी टेस्ट, तो टोटल आपको क्या हो जाता है टू हंड्रेड मार्क्स हो जाते हैं। और इसमें करना क्या था आपका, हिंदी टाइपिंग के जो भी अभ्यर्थी थे उनको अस्सी वर्ड पर मिनट करना था शॉर्ट हैंड इन हिंदी, और थर्टी वर्ड पर मिनट वही सेम मैटर आपको कंप्यूटर पर करना है, तब मिलता है आपको पचास में से मार्क्स, ठीक है। सेम चीज़ यही करनी थी इंग्लिश वालों के लिए, तो हंड्रेड वर्ड पर मिनट उनको शॉर्ट हैंड करना था इंग्लिश में, और चालीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से उनको वही उसी मैटर को इंग्लिश में कंप्यूटर पर टाइप करना था। ये पूरा था। और सारे स्टूडेंट ने बताया कि सर टाइम थोड़ा सा कम मिल पाया, जिसकी वजह से ये चीज़ें हम थोड़ा सा कम ही कर पाए, हमको प्रैक्टिस करने का मौका बहुत ही कम मिल पाया। तो चलिए फ्रेंड इसी के बिहाफ में हम आपसे डिस्कस कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। उसके पहले एक जरूरी सूचना फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से सबसे पहले मिलते रहे। फ्रेंड्स इस हमारे चैनल पे continue U P triple S C Mandi Parishad, U P triple S C lower और अब एन टी पी सी की बड़ी वैकेंसी आ चुकी है, तो सब सारी चीज़ों का क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिया जा चुका है। और डेली हमेशा आपको पी डी एफ के फॉर्म में हमारे telegram group जिसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगा, उसमें डेली आपको editorials, newspapers, Hindi English दोनों का और नेशनल एडिशन का और सारी चीज़ पी डी एफ के फॉर्म में, करंट अफेयर भी पी डी एफ के फॉर्म में प्रोवाइड की जाती है। तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज्वाइन हो जाएं और telegram group को भी ज्वाइन कर लें, ताकि वीडियो में अगर देर होती है तो आपको सारे मैटर्स पी डी एफ के फॉर्म में प्रैक्टिस सेट फ्री आपका सारी चीज़ें आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाती है, ठीक है फ्रेंड। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा, हमसे ज्वाइन हो और सारी चीज़ों का बेहतर प्रॉफिट ले free of cost. Thank you so much. और चलिए आगे मैं फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ को डिस्कस करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये रहेगी फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करके अपने भी मार्क्स बताएं, अगर जिनके इनके बीस लाए थे तो बेस्ट विशेष है उनको, ठीक है, क्योंकि इतना ही जाएगा कट ऑफ। क्योंकि मैं मेरे कट ऑफ जो भी होते हैं, आप चाहे जो सारे वीडियोस अभी पढ़े हैं तो आप एग्ज़ाम के पहले जब एग्ज़ाम का रिजल्ट आना हो तो उसके पहले आप हमारे एनालिसिस कट ऑफ को देख लें, अगर आपको सिलेक्शन है तो फिर बताएं, क्योंकि ज़्यादातर लगभग सारे एक्सपेक्टेड कट ऑफ मेरे सही हुए हैं। ग्रुप सी, ग्रुप डी चाहे जो भी हो, आप अभी भी वीडियो पढ़े हैं उसको एनालाइज कर सकते हो। तो एक्सपेक्टेड ये फाइनल कट ऑफ होगी। अंडर रिजर्व की पहले मैं डिस्कस कर लेता हूँ हिंदी वालों को, हिंदी अभ्यर्थियों का और इंग्लिश अभ्यर्थियों में पाँच नंबर का पाँच से छः नंबर का डिफरेंस होता है, इंग्लिश वालों की कम कट ऑफ जाती है, तो यहाँ से आप चीज़ें देख सकते हैं। अंडर रिजर्व की जो होगी एक सौ तीस से एक सौ पैंतीस के बीच में। फ्रेंड्स एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये मैंने कैसे किया है, जो आपके प्रीलिम्स के कट ऑफ हैं उसमें अगर आप चालीस मार्क्स आप अजम्पशन करते हो कि आपने हिंदी इंग्लिश टाइपिंग में लाया है, नियर अबाउट फोर्टी तो ला ही सकते हो, और थर्टी केवल मैंने फिफ्टी में थर्टी अजम्पशन किया है कि स्टेनोग्राफी टेस्ट में आपके आए होंगे, तो इसके आधार पे आपके सेवेंटी मार्क्स आपको ऐड करके इसको लाया गया है, ठीक है। तो ज़्यादातर रिव्यू इसी इसी पे आया था बच्चों का, क्योंकि जिन जिन्होंने जिनको स्टेनोग्राफर वगैरह देना था वो काफ़ी दिन से प्रैक्टिस कर रहे हैं और सारी चीज़ों की प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। तो उनसे ये एक्सपेक्टेशन की जा सकती है। तो अंडर रिजर्व की जो कट ऑफ है वो आपकी वन थर्टी से वन थर्टी फाइव के बीच में। ओ बी सी के कट ऑफ यहाँ पे इनको रिजर्वेशन फाइनल कट ऑफ में सारे कैटेगरी को मिल जाता है, तो इनकी वन ट्वेंटी फाइव से वन थर्टी के बीच में। एस सी की जो कट ऑफ होगी वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी फाइव के बीच में। एस टी की जो कट ऑफ होगी बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, लेकिन एक सौ अट्ठारह से एक सौ बाईस मैंने बताई है। फीमेल की कट ऑफ होती है ये लगातार आपको ओ बी सी की कट ऑफ के नियर अबाउट मिल जाती हैं और इनको फाइनली हॉरिजॉन्टल सीट रिजर्वेशन मिलता है फ्रेंड्स, और काफ़ी गर्ल्स का सिलेक्शन भी हो जाता है अच्छा खासा जिनका मार्क्स रहता है। तो ये थे आपके हिंदी में, और इंग्लिश में हो जाएंगे आपके वन ट्वेंटी फाइव से थर्टी के बीच में। ओ बी सी की कट ऑफ हो जाती है इनसे हिंदी के पीछे पाँच छः नंबर मैंने ऑलरेडी जैसे बताया कि पाँच छः नंबर कम रहता है, तो इंग्लिश की कट ऑफ हो जाएगी ओ बी सी में वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी फाइव के बीच में। एस सी की कट ऑफ एक सौ पंद्रह से एक सौ बाईस के बीच में, थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा डिफरेंस लिया इसलिए क्योंकि इनके बीच में कभी छः नंबर का गैप भी हो हो गया था पिछली बार में, तो ये एनालाइज सही हो जाते हैं, ठीक है। तो एस टी की जो कट ऑफ होगी वो एक सौ तेरह से एक सौ पंद्रह के बीच में हो जाएगी, और फीमेल की जो कट ऑफ होगी एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस के बीच में। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करके मार्क्स, अपने रिव्यू, सारी चीज़ बताएं। और अपकमिंग एग्जाम जो भी है, अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो फिर don't worry friends, आप अपने अपकमिंग एग्जाम के लिए बी कंटिन्यू प्रिपरेशन रखिए और सारी चीज़ आपको एक्सपेक्टेड मटेरियल्स जो भी रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट मटेरियल्स हमारे चैनल के थ्रू प्रोवाइड किए जाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखना है आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Best wishes to everyone. Thank you so much.